वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले भाई एसएसडी और यहाँ पे एसटीओ के बीच में जो मैच खेला जाएगा ecst10 का, आज के दिन का दूसरा मैच रहेगा। डिटेल में कवर करेंगे, वीडियो कंप्लीट देखना। जो प्लेयर आपको बताऊंगा वो प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे और वो प्लेयर आपको अपनी टीम में जरूर पिक करने। उनमें से किसी भी प्लेयर को आप लोग गलती से भी अपनी टीम से ड्रॉप मत करना। कैप्टनसी किसको करोगे, वाइस कैप्टनसी किसको करोगे, प्लस यहाँ पे आपको दो ओवर अपने कंप्लीट करके कौन सा प्लेयर दे सकता है, वो चीज़ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखने वाली है। क्योंकि दस ओवर का मैच ऐसे प्लेयर आपको पिक करने पड़ेंगे भाई जो अपने कंप्लीट यहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी करेगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको आगे वीडियो में मिलेगी, कंप्लीट वीडियो देखना, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। सबसे पहले चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लेना। आगे किसी भी मैच की वीडियो आएगी दोस्तों आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ये हमारा Telegram Channel है दोस्तों, अगर आप लोग टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े तो भाई टेलीग्राम से ज्वाइन कर लेना इसी वीडियो के comment सेक्शन में और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे अगर हम लोग कोई भी चेंज करेंगे तो सारी अपडेट्स आपको टॉस होने के बाद Telegram Channel पर दी जाएगी। comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर लिंक है Telegram Channel का, तो जाइए भाई फटाफट आप लोग टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं मैच के बारे में, तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे भाई विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट के अंदर। पहली ऑप्शन जो रहेगी देखो वो माथुर की है, उसके बाद में अमलराज के ऑप्शन आपके पास में रहेगी। नीचे आओगे तो यहाँ पे कोरंगिया के ऑप्शन है। अब देखो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूँ, जब मैं ये वीडियो कवर कर रहा हूँ भाई, इस वीडियो के बाद में जो एसटीओ की जो टीम है ना, इसका एक मैच और खेला जाएगा, तो उसके स्टेट्स आपको इस वीडियो में नहीं मिलेंगे, उस मैच से पहले के ये मैं स्टेट्स आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग स्पेशली ध्यान में रखना, क्योंकि ये जो टी टेन मैचेज है ना, ये लगभग आपको हर डेढ़ से दो घंटे के बाद में खेले जाते हुए दिखते हैं, ठीक है। तो भाई वीडियो कवर करने का फिर टाइम नहीं मिलता मैच खत्म होने के बाद, ठीक है। तो एसटीओ का जो एक मैच है जस्ट इस वीडियो के बाद में खेला जाएगा, उसमें कौन सा प्लेयर कैसी परफॉर्मेंस करेगा वो आप लोग एक बार खुद से चेक कर सकते हो। उससे पहले कि अगर स्टैट्स के हिसाब से बात करेंगे तो सबसे पहले माथुर के ऑप्शन है, उसके बाद में अमलराज के ऑप्शन है। अब अमलराज के बारे में आपको एक चीज़ बता दूँ, इन्होंने जो है लास्ट मैच में, यानी कि जो मैच अब खेला जाएगा उससे जस्ट पहले वाले मैच में इन्होंने सेकंड डाउन पर बैटिंग करी थी, पैंतीस रन की पारी खेली थी, वो ध्यान में रखना, लेना चाहो ले सकते हो, किसी मैच में ऊपर बैटिंग करना है, किसी मैच में थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए जो सेफ ऑप्शन है वो आपके पास में कोरंगा की बनेगी। दो मैच खेले और दोनों मैच में बंदे ने कमाल की परफॉर्मेंस करके दिखाई है, एक मैच में बत्तीस रन की पारी, एक मैच में पैंतीस रन की पारी, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में दिखेंगे, टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करेंगे, इवन आपको सेकंड डाउन तक ये बैटिंग करते हुए जरूर दिख जाएंगे। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे कोरंगा के साथ में चलेंगे। बाकी माथुर की भी बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन खेलेंगे नहीं खेलेंगे वो जब लास्ट मैच एसटीओ अपना खेलेगी ना भाई, उसके बाद में चीज़ें अपने सामने क्लियर हो पाएगी। अगर खेलते तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में आओगे दोस्तों, यहाँ से सबसे पहले उमेर चौधरी की ऑप्शन आपके पास में रहेगी, जिन्होंने ओपनिंग करी थी लास्ट मैच। अगर मैं पिछले दोनों मैचेस की बात करूँ, एक मैच में तेरह रन करे थे, एक मैच में सैंतीस रन करे थे। टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, उस वजह से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because आप लोग ओपनर्स को या फिर वन डाउन सेकंड डाउन वाले प्लेयर नहीं छोड़ सकते, क्योंकि दस ओवर का मैच है भाई, नीचे वाले प्लेयर्स की बैटिंग आने के चांसेस वैसे भी थोड़े से कम रहेंगे। तो यहाँ से यू चौधरी के साथ हम लोग चलेंगे। उसके बाद में ए आर एफ के स्टैट्स, मैंने एसएसडी का जो कल पहला मैच था उसमें आपको सभी प्लेयर के पूरे टी टेन के स्टैट्स बताए थे, तो वहाँ पर इनके स्टैट्स बताए थे दोस्तों। अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो इनके स्टैट्स आपको पता होंगे। नीचे हुआ विजय सिंह की ऑप्शन आपके पास में, लेकिन थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे। दो मैच में अब तक केवल बीस ही रन कर पाए हैं, उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है। नीचे आओगे वैद्य के ऑप्शन है, इनके साथ में जरूर जाएंगे, क्योंकि ये प्लेयर इतना मैं आपको श्योरिटी के साथ में बोल रहा हूँ कि भाई टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी जरूर करेगा, ठीक है। लास्ट मैच से पहले वाले मैचेस की बात करूं तो इसने दोनों मैचेस में ओपन किया था। एक मैच में पाँच रन करे, एक विकेट लिया, एक मैच में ग्यारह रन के पारी थी और एक विकेट इनके नाम था, ठीक है। मतलब बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से इंपॉर्टेंट है, तो टीम में ट्राई करना बनता है। देखो बैटिंग ऑर्डर जो है वो चेंज हो सकता है, क्योंकि ये टी टेन मैचेज है, इनमें आपको लगभग हर मैच में प्लेयर्स का जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा ना वो थोड़ा सा चेंज होता हुआ जरूर दिखेगा, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोग ध्यान में रखना। बाकी टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे इतना श्योर है, गेंदबाजी भी आपको प्रॉपर दो ओवर की मिल सकती है, तो ये इंपॉर्टेंट है, जरूर इनके साथ में चलेंगे। उसके बाद में नीचे आओगे, यहाँ से उतनी कुछ खास ऑप्शंस आपको नहीं मिलेगी। यादलापल्ली को ट्राई जरूर कर सकते हो, बट इनका गेंदबाजी का भाई कंफर्म नहीं है, वो आपको बता दूं किसी मैच में बॉलिंग करवाएंगे, किसी मैच में नहीं भी करवाएंगे, ये चीज़ आप लोग स्पेशली ध्यान में रखना, ठीक है। तो टोटली आपके लक बेस प्लेयर ये बनेगा। उसके बाद में करुणाकर की ऑप्शन है, लेना चाहो भाई अपनी टीम में लेके चल सकते हो, नो डाउट। अभी तक के अगर फॉर्म की बात करें तो उतनी बढ़िया फॉर्म है नहीं, दो मैच खेलने का मौका मिला, एक ही मैच में चार रन करे, बाकी एक मैच में ये ढक्के स्कोर के ऊपर भी आउट होके गए थे। इधर आओगे ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में सबसे पहले अली सैयद रहेंगे, आंख बंद करके टीम में पिक करो, जड हुसैन को टीम में पिक करो, अल्बर्ट को टीम में पिक करो, ये तीन प्लेयर आपको रखने हैं। एस अली सैयद के बारे में बता दूं, इनका जो बैटिंग ऑर्डर है अब तक देखो दोनों मैचेस में इन्होंने ओपन किया है। एसएसडी की टीम की साइड से एक मैच में उन्नीस रन और एक विकेट, एक मैच में छप्पन रन की पारी और तीन विकेट इनके नाम थे, ठीक है। तो काफ़ी तगड़े प्लेयर है। कल मैंने जब इनके स्टैट्स आपको पूरे टी टेन करियर के बताए थे, वहाँ पे भी आपको एक चीज़ मैंने क्लियर बोली थी कि भाई पूरी एसएसडी की टीम में सबसे तगड़ा प्लेयर आपको एस अली सैयद मिलेगा। और पहले दोनों मैचेज में परफॉर्मेंस आप लोग देख भी सकते हो, दो मैच के लिए और दो सौ छप्पन पॉइंट्स ये ऑलरेडी दिला चुके हैं। तो कितने इंपॉर्टेंट प्लेयर आप लोग समझ पाओगे, तो वीडियोज कंप्लीट देखा करो भाई, जो जो प्लेयर आपको बताऊंगा ना वो आपके लिए हमेशा इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे यहाँ पे जड हुसैन की ऑप्शन है। अब देखो जड हुसैन की अगर बात करेंगे तो ये प्लेयर आपको थोड़ा सा नीचे बैटिंग करता हुआ दिखेगा, उतनी ज़्यादा नीचे नहीं, एटलीस्ट आप लोग ये मान लो सेकंड या फिर थर्ड डाउन, यानी कि दो या फिर तीन विकेट गिरने के बाद में ये आपको बैटिंग करता हुआ तो जरूर दिखेगा। हो सकता है इस मैच में टीम इनको ऊपर भी बैटिंग करवा दे, वो एक अलग चीज़ बनेगी, लेकिन पिछले दो मैच के बेस पे बताऊँ ये सेकंड या फिर थर्ड डाउन आपको बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। पिछले मैच में आठ रन करते, गेंदबाजी में विकेटलेस थे, लेकिन उससे पहले वाले मैच में इन्होंने तीन विकेट्स लिए थे, प्रॉपर अपनी दो ओवर की गेंदबाजी अब तक करवाई है, ठीक है। तो उस वजह से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नीचे आओगे एसटीओ की साइड से अल्बर्ट को टीम में रख सकते हो, जो कि एक प्रॉपर गेंदबाज आपको मिलेंगे, पूरे दो ओवर करने वाले गेंदबाज है। बैटिंग में टीम कहाँ प्रमोट करती है वो कह नहीं सकते, लेकिन अब तक इनका जो रिसेंटली बैटिंग ऑर्डर है वो हमें थोड़ा सा नीचे ही देखने को मिला। इस मैच में अगर टीम ऊपर बैटिंग में प्रमोशन दे दे तो भाई देखो एक अलग चीज़ हो जाएगी। बाकी दो ओवर कंप्लीट करने वाला गेंदबाज चाहिए तो आप लोग अल्बर्ट के साथ में जा सकते हो। जाड वेस्ट की उतनी कुछ खास ऑप्शन फिलहाल मुझे नहीं लगी, लेना चाहो आप लोग अपने हिसाब से देख लेना, उतनी अच्छी फॉर्म भी फिलहाल दो मैच में देखने को नहीं मिली है। उसके बाद में नीचे कुछ खास ऑप्शन आपको नहीं दिखेगी। बॉलिंग डिपार्टमेंट में आओगे, सबसे पहले एल संधू अगर खेलेंगे इंपॉर्टेंट रहेगा, स्टार मार के चलना, दो ओवर कंप्लीट करने वाला गेंदबाज आपको मिल जाएगा। उसके बाद में गदारिया की ऑप्शन है कि गदारिया ने एक मैच में एक विकेट लिया था, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ, ठीक है।
बट अपने दो ओवर कंप्लीट करे थे, वो ध्यान रखना। उसके बाद में सबसे पहले जो बेस्ट ऑप्शन है वो आपके पास में ए हुसैन की रहेगी। दो मैच खेले, अब तक तीन विकेट ये ले चुके ऑलरेडी और एक मैच में यानी कि लास्ट मैच में दो ओवर अपने कंप्लीट करे थे, दो विकेट इनके नाम थे। फर्स्ट मैच की बात करें तो एक विकेट वहाँ पे लिया था और एक ही ओवर की गेंदबाजी करवाई थी, ठीक है। बढ़िया प्लेयर है, दो ओवर कंप्लीट करने वाले गेंदबाज मिलेंगे। मैच की सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि भाई ओवर कट होंगे या फिर नहीं होंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट पिक मुझे लगता है कि भाई आपके लिए ज़रूर बनेंगे, तो ज़रूर आप लोग अपनी team में जा सकते हो। उसके बाद में नीचे आओगे, कुमापाती का कुछ नहीं कह सकते, गेंदबाजी करे ना भी करे कुछ भरोसा नहीं है भाई। उसके बाद में हम हकीम की ऑप्शन है, जिनका जो गेंदबाजी सेक्शन है वो मैं आपको बता दूं, लास्ट मैच इन्होंने गेंदबाजी एक भी ओवर की नहीं करवाई, बट उससे पहले वाले मैच में पूरे दो ओवर डाले थे भाई और दो विकेट्स इन्होंने लिए थे। तो ये चीज़ थोड़ा सा कन्फ्यूजन करती है कि भाई एक मैच में तो एक प्लेयर ने एक भी ओवर की गेंदबाजी नहीं करवाई, एक मैच ऐसा था जहाँ पे कंप्लीट दो ओवर करवाई और दो विकेट भी लेके वो बंदा गया। तो इस मैच में पता नहीं ये गेंदबाजी करेंगे नहीं करेंगे, क्योंकि अगर इनके बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ तो आपको मेन मेन प्लेयर में सबसे पहले देखो एस अली सैयद रहेंगे जो कि इनके मेन गेंदबाज रहेंगे, जड हुसैन इनके दूसरे मेन गेंदबाज रहेंगे, उसके बाद में एस अब्दुल हक जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा वो इनके तीसरे मेन गेंदबाज है, ए हुसैन मेरे हिसाब से इनके चौथे मेन गेंदबाज रहेंगे, ये ध्यान रखना। तो इनके पास में ऑप्शंस आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे दोस्तों यहाँ से पी कोल, पी कोल के बारे में बता दूँ इंपॉर्टेंट हो सकता है बिकॉज अब तक रिसेंटली दो दो ओवर इन्होंने अपने कंप्लीट ज़रूर करें हैं। अब एसटीओ देखो जस्ट इस मैच से पहले एक मैच और खेलेगी, उसमें कितने ओवर ये करेंगे वो फाइनली स्कोर कार्ड देख के हम लोग डिसाइड कर लेंगे। बाकी उससे पहले वाले मैचेस में लगातार दो मैच में दो दो ओवर अपने कंप्लीट करें, एक मैच में दो विकेट लेते और एक मैच में ये विकेट लेस थे, ठीक है। तो आई थिंक यहाँ पे दो ओवर कंप्लीट तो शायद करते हुए आपको जरूर दिख जाएंगे, तो आप लोग अपनी team में ट्राई जरूर कर सकते हो। उसके बाद में नीचे आओगे, एस अब्दुल्ला क्यों इंपॉर्टेंट है, चार परसेंट सिलेक्शन है। एक चीज़ आपको इनके बारे में मैं बता दूँ, देखो इस प्लेयर ने ना दो दो ओवर की गेंदबाजी अब तक अपनी कंप्लीट जरूर करी, बट इनको विकेट नहीं मिला, ठीक है। अब तक विकेटलेस है दोनों मैचेज में, लेकिन विकेट किसी भी मैच में मिल सकते हैं, तो अच्छे डिफरेंशियल होंगे इस मैच में, क्योंकि अगर एक बार फिर से दो ओवर करते हैं ना, क्या पता भाई इस मैच में विकेट निकाल दे, ठीक है। तो उस केस में आप लोग एज ए यूनिक इनको अपनी team में लेके जरूर चल सकते हो। तो एस अब्दुल के ऊपर स्टार मार लो, इस मैच में आपके लिए एक अच्छे डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मेरी team में आठ प्लेयर ऑलरेडी आ चुके हैं, ठीक है। जहाँ से गेंदबाजी सेक्शन में एम हकीम आपके पास में अभी भी एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन बनेंगे। यहाँ से भाई मैं फिलहाल एल संधू को रखूँगा। देखो लास्ट मैच मेरे हिसाब से ये खेलने चाहिए, बट लास्ट मैच नहीं खेले थे, यानी कि एसटीओ का जो मैच आज खेला जाएगा भाई कौन सी team के साथ में, उसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो वो खेला जाएगा दोस्तों यहाँ से जेसीसी की team के साथ में जो मैच खेला जाएगा ना, उस मैच में एल संधू खेलते या फिर नहीं खेलते वो देखो स्कोर कार्ड देखने के बाद में पता लगेगा। लेकिन उससे पहले वाले मैच में ये नहीं खेले थे, उससे फर्स्ट मैच में ही खेले थे जहां इन्होंने एक विकेट लिया था। तो चलो अभी के लिए ये मान के चलते कि शायद ये प्लेयर आपको खेलता हुआ दिखेगा, तो हम लोग फिलहाल इसको team में पिक कर लेते हैं। नहीं खेलेगा बाद में टॉस के बाद जो है team से रिमूव कर देंगे, उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं। यहाँ से अगर बात करें तो अभी भी आपके पास में अदर ऑप्शन में उतने कुछ खास ऑप्शन मुझे ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में नहीं दिखेगी। यहाँ आओगे बैटिंग सेक्शन में, यहाँ आपको ऑप्शंस मिल जाएगी। सबसे पहले चालिंद्रा, चालिंद्रा चलो वो गलती से छूट गया, एक बार फिर से बता दूँ चालिंद्रा आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। एक मैच में चौवन रन की पारी, एक मैच में इकतीस रन की पारी। लास्ट में जो एसटीओ की team खेलेगी जेसीसी की team के साथ में, उनमें ये कितने रन करेंगे वो स्कोर कार्ड हम लोग देख लेंगे, लेकिन रिसेंटली फॉर्म के हिसाब से ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये तीन प्लेयर आपको यहाँ से मिल जाएंगे दोस्तों। अब आपकी team में दस प्लेयर ऑलरेडी आ चुके हैं। देखो कुमापाती के बारे में मैं आपको सीरियसली बता चुका हूँ, इनका गेंदबाजी कुछ भी कंफर्म नहीं है भाई, ये करे करे ना भी करे कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। उसके बाद में करुणाकर की फॉर्म उतनी बढ़िया मुझे देखने को मिली नहीं है। बाकी विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में फिलहाल हम लोग चाहो यहाँ पे अमलराज को ले सकते हो, माथुर को ले सकते हो, जो भी खेलेगा उसके साथ में जा सकते हो। फिलहाल हम लोग चलते हैं भाई माथुर के साथ में, फॉर्म देखोगे अमलराज के भी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। तो ये ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है। लेकिन यहाँ आपको एक चीज़ बता दूं भाई, एसटीओ का जो प्लेइंग इलेवन रहेगा ना वो लास्ट मैच में किस प्रकार रहेगा उस बेस पे फिर हम लोग जो है इस team को एडिट भी कर सकते हैं, वो ध्यान रखना। माथुर जैसे प्लेयर देखो रिसेंटली नहीं खेले थे तो इनको team से रिमूव किया जा सकता है। एल सिंह नहीं खेले थे तो ये प्लेयर जो रहेंगे ना वो थोड़ा सा सस्पेंस वाले प्लेयर है, लेकिन टॉस के बाद में इनके जो फाइनली लाइनअप्स आएगी उसके बाद में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कौन कौन से प्लेयर्स यहाँ पे खेलने वाले हैं। बट फिलहाल देखोगे ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन आपके सामने। कैप्टनसी मेरी रहेगी सीधा सीधा आपको बता दूं एस अली सैयद को, और वाइस कैप्टनसी में मैं फिलहाल लेके चलूंगा यहाँ पे भैया किनको, ए वैद्या को। अदर ऑप्शंस में आपके पास में यहाँ पे जड हुसैन की ऑप्शन है, यहाँ से आप लोग चाहो ए हुसैन को भी ट्राई कर सकते हो, पूरे दो ओवर गेंदबाजी करेंगे और वैद्या तो दो ओवर के साथ में भाई आपको ऊपर बैटिंग करते हुए भी दिखेंगे। तो फिलहाल मेरी जो कैप्टनसी रहेगी वो एस अली सैयद को रहेगी, वाइस कैप्टनसी में मैं यहाँ पे वैद्या को लेके चलूंगा। तो मेरा जो टीम कॉम्बिनेशन है ग्यारह प्लेयर का क्लियरली आपके सामने है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एसटीओ की जो team है वो जस्ट इस मैच से पहले एक मैच और खेलेगी, उसमें कौन सा प्लेयर कैसी परफॉर्मेंस करेगा, कौन team में ऐड होगा भाई, कौन team से बाहर जाएगा, ठीक है। उस बेस पे इस मैच की जो फाइनली लाइनअप्स आएगी ना, फिर अगर कोई चेंज करना पड़ेगा इस team में तो भाई चेंजेस होने के बाद team आपको फाइनली Telegram Channel पर टॉस के बाद मिलेगी। comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी team अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।